हेलो एवरीवन, आज हम Pitirim Sorokin के बारे में पढ़ेंगे। 1889 टू 1967 समकालीन समाजशास्त्रियों में Pitirim Sorokin का नाम विशेष रूप से उल्लेखनीय है। ठीक है, जैसे इस प्रख्यात समाजशास्त्री का जन्म 21 जनवरी सन अठारह नवासी में उत्तर पूर्वी रूस में स्थित टोरिया नामक एक गाँव में हुआ था। बचपन में ही इनके माता पिता दोनों की मृत्यु हो गई, तब इनकी आयु केवल दस वर्ष थी। बाद में राजनीतिक विषयों में सक्रिय भाग लेने के कारण ही सन 1906 में सोरोकिन को गिरफ़्तार करके जेल में भेज दिया गया था। ठीक है, फिर उसके बाद सन 1913 में इनकी प्रमुख पुस्तक क्राइम एंड पनिशमेंट प्रकाशित हुई। सन 1916 में इन्होंने मास्टर की डिग्री और सन 1922 में डॉक्टरेट की उपाधि प्राप्त कर ली। सन 1914 में भी गिरफ़्तार कर लिए गए और कुछ समय तक उन्हें कैद खाने में रहना पड़ा। लेकिन जेल से छूटते ही उन्होंने पुनः साम्यवाद के विरुद्ध अपना आंदोलन शुरू कर दिया। परिणाम यह हुआ कि सन 1918 में पुनः इन्हें कैद कर लिया गया। ठीक है, फिर इन्होंने फिर सन 1920 और सन 1922 के बीच उन्होंने पाँच ग्रंथ लिखे, परंतु साम्यवादी सरकार अधिक दिन तक सोरोकिन की स्पष्ट समालोचनाओं को सहन न कर सकी और सन 1921 में इन्हें फिर से कैद कर लिया गया और उन्हें रूस से निकाल दिया गया। ठीक है, उसके बाद सोरोकिन वहीं पर नौ महीने तक रहे। उसके पश्चात सन 1923 में अमेरिका चले गए। सन 1924 में उन्हें मिनेसोटा विश्वविद्यालय में प्रोफेसर का पद मिला। सन 1930 में हार्वर्ड विश्वविद्यालय ने सोरोकिन को समाजशास्त्र के प्रमुख प्रोफेसर तथा चेयरमैन बनने के लिए आमंत्रित किया। सोरोकिन ने इस निमंत्रण को स्वीकार किया। आप सन उन्नीस सौ सड़सठ में अपने मृत्यु समय तक इसी विश्वविद्यालय को अपनी सेवाओं से समृद्ध करते रहे। सोरोकिन की कुछ प्रमुख कृतियाँ हैं जो इस प्रकार हैं। नंबर फ़र्स्ट है क्राइम एंड पनिशमेंट 1913 यानी कि 1913। फिर है elements of sociology 1919, system of sociology इस वॉल्यूम टू में है 1920 से 1921, the sociology of revolution 1925, contemporary sociological theory 1928, social and cultural dynamics 1937, the crisis of our age 1940, man and society in calamity ये है 1942, सोसाइटी कल्चर एंड पर्सनैलिटी ये है उन्नीस सौ सैंतालीस। ठीक है, फिर सोरोकिन ने कुछ सिद्धांत दिए जो इस प्रकार हैं।
ये एक रशियन समाजशास्त्री थे, इनका बचपन अच्छा नहीं बीता, ये मार्क्सवादी थे। समाजशास्त्र एक सामान्य विज्ञान के रूप में है। इन्होंने बताया समन्वयात्मक स्कूल और स्वरूपात्मक स्कूल। ठीक है, फिर है समाज एक ऑर्गेनिक ढांचा है, यानी कि समाज एक जैविक ढांचा है। ये समन्वयात्मक समाज के समर्थक थे। ये मानते थे समाज के सभी अंग एक दूसरे के पूरक हैं, इसलिए ये समाजशास्त्री को सामान्य विज्ञान है क्यों कई विषयों का अध्ययन करते हैं। स्वरूपात्मक विज्ञान समाजशास्त्र को स्वतंत्र विज्ञान मानता है। फिर सामाजिक स्तरीकरण के बारे में इन्होंने बताया, यानी कि समाज में सोशल स्ट्रेटिफिकेशन, समाज में स्तर किस प्रकार बटे हुए हैं। स्तरीकरण के तीन रूप हैं सोरोकिन के अनुसार। ठीक है, नंबर फ़र्स्ट है आर्थिक स्तरीकरण, यानी कि पैसे के आधार पर। ये स्तरीकरण आय या व्यवसाय के आधार पर है। कार्ल मार्क्स ने इसके दो अर्थ बताए हैं। ठीक है, नंबर एक राजनैतिक स्तरीकरण, जैसे उदाहरण प्रधानमंत्री, उप प्रधानमंत्री, कैबिनेट मंत्री, राज्य मंत्री ईटीसी। नंबर दो है व्यवसायीकरण स्तरीकरण, ये अंतर व्यवसायिक स्तरीकरण और जैसे कि एक प्रोफेसर का पद एक क्लर्क से ऊपर माना जाता है। नंबर दो है इंट्रा यानी कि अंत व्यवसायिक स्तरीकरण, जैसे एक जैसा व्यवसाय करने वालों में भी एक स्तरीकरण होता है। उदाहरण class one magistrate, class two magistrate, यानी कि है तो दोनों मजिस्ट्रेट ही, लेकिन एक क्लास वन एक क्लास टू। फिर आता है सामाजिक गतिशीलता, यानी कि समाज में गतिशीलता। समाज स्थिर तो होता नहीं है, समाज में परिवर्तन होते रहते हैं, कुछ नया आता है, कुछ पुराना खत्म होता है, इस प्रकार। तो इन्होंने गतिशीलता दो प्रकार की बताई, एक क्षैतिज गतिशीलता और एक ऊर्ध्वाधर गतिशीलता। क्षैतिज में बताया उन्होंने, जैसे एक शिक्षक इस स्कूल छोड़कर दूसरे स्कूल में पहुँच जाए, लेकिन वो रहेगा तो शिक्षक ही। ठीक है, नंबर बताई इन्होंने ऊर्ध्वाधर। इसमें स्टेटस में भी अंतर आता है, जैसे एक शिक्षक प्रधानाचार्य बन जाए, इस प्रकार। फिर है संस्कृति के प्रकार। इन्होंने संस्कृति के बारे में बताया, इनके तीन प्रकार बताए। चेतनात्मक संस्कृति, जैसे इनमें भी वस्तुएँ आती हैं जो हमारे इंद्रियों को संतुष्ट करती हैं, यानी कि इंद्रियाँ मतलब आँख, कान, नाक। जैसे अच्छा भोजन खाया तो जीव को स्वाद मिला, अच्छा काम किया, अच्छा कुछ देखा तो आँखों को संतुष्टि मिली, इस प्रकार। यह भौतिकवादी संस्कृति है। पाश्चात्य देशों में यही संस्कृति प्रचलित है। इसमें धन का महत्व है, यानी कि धन होगा तो हम सब कुछ काम कर लेंगे। नंबर दो है भावनात्मक संस्कृति। फिर इसका बल आत्मा, आत्मिक शांति और ईश्वर पर बल देता है। जैसे कि हमारे हिंदू धर्म में बोला जाता है, वेद पुराणों में बोला जाता है, अच्छे कर्म करो तो ईश्वर की प्राप्ति होगी, साधना करो, ये करो, इस तरह। ऐसी संस्कृति में धर्म और नैतिकता प्रबल होती है, यानी कि धर्म का आचरण करो, नैतिकता का आचरण करो, अच्छे कर्म करो, बुरे कर्म मत करो। ये संस्कृति रचनात्मक होती है, किंतु इसमें वैज्ञानिक आविष्कार कम होते हैं, यानी कि सारे लोग वही ट्रेडिशन फॉलो करते रहेंगे, वही तपस्या करते रहेंगे, तो इसमें आविष्कार तो कुछ होगा नहीं। इस प्रकार। नंबर तीन है आदर्शात्मक संस्कृति। इसमें है ये ऊपर की दोनों संस्कृतियों के बीच की स्थिति है, यानी कि हम धन भी कमाएं, इंद्रियों को भी सुख दें और अपने भगवान की ओर भी जाएं। जब एक संस्कृति चेतनात्मक संस्कृति से भावनात्मक संस्कृति तक जाती है या भावनात्मक से चेतनात्मक तक जाती है, तो मध्य में कुछ समय आदर्शात्मक संस्कृति की आवश्यकता होती है। चेतनात्मक व भावनात्मक संस्कृति सांस्कृतिक व्यवस्था के दो छोर हैं और हर संस्कृति इनके बीच गति करती है, यानी कि कभी तो वो अच्छा देखना चाहेगी, कभी वो धर्म करना चाहेगी। ठीक है, फिर आता है सामाजिक परिवर्तन उतार चढ़ाव या सिद्धांत। जैसे कि सामाजिक परिवर्तन बताया, जैसे कि पहले स्कूल गुरुकुल होते थे, अब स्कूल बन गए, इस प्रकार। फिर है सोरोकिन के अनुसार सामाजिक परिवर्तन चक्रीय ढंग से नहीं होगा, ना ही उसमें निरंतर प्रगति दिखाई देती है, इसमें सदैव उतार चढ़ाव होता रहता है। कोई भी व्यवस्था चाहे वह कितनी भी अच्छी या बुरी हो, उसके विकास की एक सीमा होती है। यानी कि जैसे कि हमारे पहले एजुकेशन पॉलिसी आई सिक्सटी एट, फिर उसमें चेंजेज हुए, फिर एट्टी सिक्स आ गई, फिर उसमें भी चेंजेज हुए, ट्वेंटी ट्वेंटी आ गई। इस प्रकार सोरोकिन के अनुसार सामाजिक परिवर्तन एक प्रक्रिया है जो चेतनात्मक और भावनात्मक संस्कृतियों के बीच उतार चढ़ाव होता है। जैसे कि एक प्रश्न उठता है कि मैं व्यक्त परिवर्तन है कि परिवर्तन लाने वाली शक्ति कौन सी है। ठीक है, उत्तर, इसका उत्तर है सोरोकिन के अनुसार स्वाभाविक परिवर्तन का सिद्धांत, अर्थात यह शक्ति आंतरिक शक्ति है, बाहरी नहीं। यानी कि इंटरनली मोटिवेट होते हैं हम चेंजेस करने के लिए, ऐसा नहीं कि किसी ने धक्का दिया कि जाओ चेंज करो तो चेंज कर लें। यही कारण है सामाजिक परिवर्तन बाहरी नहीं है, सामाजिक परिवर्तन आंतरिक है। फिर है क्रांति का समाजशास्त्र। इसमें उन्होंने थोड़ा सा बताया, सामाजिक क्रांति एक व्यधिकीय व्यधिकीय अवस्था है। क्रांति के कारण सामाजिक ढांचा अव्यवस्थित हो जाता है। ठीक है, धन्यवाद।